इस वीडियो में आप जानेंगे कि किस तरह फॉसिल फ्यूल्स के जलने से दो अलग-अलग तरीखों से बरसाद का पानी एसिडिक हो सकता है सल्फियूरिक एसिड मेंली बिजली घरों में कोईले और तेल के जलने से बनता है जबकि नाइट्रिक एसिड हमारे मोटर वियेकल के एक्जॉस्ट पाइप से उतपन होता है सबसे पहले ये समझना महत्वपून है कि बारिश नैचुरली थोड़ी एसिडिक होती है जमीन पर गिरते समय बारिश वातावरण से कार्बन डाय उकसाइड को डिजॉल्व करके कार्बोनिक एसिड बनाती है एक वीक एसिड जो प्राकृतिक बारिश के पानी का पी एच सिक्स बना देता है जब हम फॉसिल फ्यूल्स को जलाते हैं तब बहुत स्ट्रॉंग एसिड बारिश के पानी में मिलते हैं और एसिड ब्रेन बनती है जिसका पी एच तीन तक पहुच जाता है जब पी एच छे से तीन में बदलता है तो आपको क्या लगता है कि एसिड इटी कितनी बढ़ जाती है दो गुनी, तीन गुनी, दस गुनी या एक हजार गुनी वीडियो को रोकिए और सोचिए ये याद रखिए कि पी एच में होने वाले हर एक चेंज पर एसिडिटी में दस गुना चेंज होता है तो छे से तीन में बदलने पर वो दस इंटू दस इंटू दस यानि एक हजार गुना अधिक एसिडिक होगी चलिए, पहले सल्फिरिक एसिड लेते हैं पौधों को बढ़ने के लिए थोड़े सल्फर के आवशक्ता होती है वे इसे सल्फेट से प्राप्त करते हैं उधारन के लिए पुटेशियम सल्फेट जो नेचरली मिट्टी में पाया जाता है सल्फेट्स पौधों की जड़ों द्वारा लिये जाते हैं और पत्तियों के प्रोटीन्स में स्थित कार्बन एटम्स इनके सल्फर एटम्स से बॉंड्स बनाते हैं जब पौधे मर जाते हैं और लाखों सालों के अंतराल में कोईले और तेल के रूप में बदलते हैं जब कोईला जलता है तो sulfur और carbon atoms हवा में उपस्थित oxygen के साथ जुड़ जाती है और carbon dioxide और sulfur dioxide के रूप में वातावरण में release होते है Sunlight की उपस्थिती में एक photochemical reaction होती है जहां sulfur dioxide, sulfur trioxide बनाने के लिए एक और oxygen के साथ react करती है ये बारिश के पानी में dissolve होकर sulfuric acid बनाती है अब सोचे कि nitric acid बारिश में कैसे आता होगा हमारे motor vehicle के cylinders में high temperature की conditions में हवा में उपस्थित nitrogen और oxygen कुछ मातरा में react कर सकती है ये याद रखें कि fuel जलाने के लिए काम में ली गई हवा में लगबग 80% nitrogen होती है इसलिए vehicle से निकलने वाली gases में कम लेकिन प्रभावी मातरा में nitrogen oxides होती है जब nitrogen की oxides हवा में होती है तो वे oxygen के साथ react करती है जैसे हमने sulfur dioxide के साथ देखा था और बारिश के पानी में dissolve होकर ये nitric acid बनाती है यदि बारिश चूने के पत्थर वाली मिट्टी पर गिरती है जो कि alkaline होती है तो acidity को neutralize किया जा सकता है हलांकि यदि बारिश neutral या acidic soil या वनस्पती पर गिरती है तो ये काफी नुकसान पहुचा सकती है अब ये acidity जीवित जीवों के लिए हानिकारक क्यों है वेल जीवित चीजें acidic conditions में अच्छी तरह से नहीं बढ़ पाती है और इसे demonstrate करना आसान है bread की एक slice vinegar में और दूसरी शुद पानी में डूबोई है थोड़ी देर के लिए उन्हें खुला छोड़ दीजे और फिर उन्हें cover करके एक सप्ताह के लिए छोड़ दीजे आप पाएंगे कि vinegar में डूबी हुई bread पर fungus नहीं जमी है जबकि दूसरी bread पर जमी है वास्तव में हम pickling नामक एक process में भोजन को सुरक्षित रखने के लिए vinegar का use करते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि कुछ enzymes जो growth के लिए महत्वपूर्ण होते हैं acidic conditions में काम नहीं कर पाते हैं दूसरी main problem soil यानी मिट्टी में है जहां naturally मिलने वाले toxic metals जैसे की aluminum insoluble हैं और इसलिए neutral soil के लिए हानिकारक नहीं हैं ये acidic soil में soluble हो जाते हैं अब ये जीविच चीज़ों में पहुँचकर zinc और iron जैसे जरूरी metals का इस्थान ले लेते हैं इसके अलावा acid drain में मौझूद hydrogen ions जरूरी metal ions को replace कर देते हैं जैसे की potassium, magnesium और calcium जो आम तोर पर clay soil में रहते हैं इसके कारण ये जरूरी metals पौधों की जड़ों से दूर बह कर नीचे की ओर चले जाते हैं तो आपने देखा कि dissolved carbon dioxide के कारण सामान ने बारिश थोड़ी acidic होती है लेकिन acid drain में sulfuric और nitric acid होता है जिससे बारिश एक हजार गुना ज्यादा acidic और कई जीविच चीजों के लिए खतरनाक हो जाती है sulfuric acid sulfur yugd fossil fuels के जलने से उतपन होता है petrol और diesel engines के cylinders में उच्च तापमान की conditions में atmospheric oxygen और nitrogen की reaction से nitric acid उतपन होता है क्या ऑफ़ा से उतपन होता है